नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर कॉल डिस्प्ले सेटिंग कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको भी ये सेटिंग करना है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, हमें जब भी कोई इनकमिंग कॉल आते हैं तो दोस्तों कोई यहाँ पर हमें जो है एक बैकग्राउंड दिखाई देते हैं जो कि दोस्तों इतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम वही चीज़ देखने वाले हैं कि जो कॉल का यहाँ पर डिस्प्ले होते हैं, जो कि बैकग्राउंड होते हैं, उसको चेंज कैसे करना है। अगर आपको भी जाना है वीडियो को आप अभी पूरा देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया है कि हम सेटिंग किसके बारे में करने वाले हैं। अगर दोस्तों आप कोई कन्फ्यूजन पर भी रहे तो आप वीडियो को यहीं से छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें जाना है अपने कॉन्टैक्ट्स पर, कोई भी कॉन्टैक्ट्स सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यह वाला कॉन्टैक्ट ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें आपको क्लिक करना है या तो फिर कहीं भी इस ब्लैंक स्पेस में आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कान सेट प्रोफाइल बता रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो है सिम कार्ड में सेट किया हुआ है, ठीक है। अगर दोस्तों सिम पे आपका कोई भी यहाँ पर दोस्तों नंबर वगैरह सेव है तो उन पे आप फ़ोटो सेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आइए मैं आपको शो करके बताता हूँ। आपको अगर जीमेल का चाहिए, ठीक है, तो जीमेल पे दोस्तों आइए कुछ नंबर यहाँ पर सेट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों नंबर सेट करने की ज़रूरत नहीं, मैं यहाँ पर एक सेटिंग कर देता हूँ। तो शॉर्ट लिस्ट सेट व्यू ईमेल। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं दो कॉन्टैक्ट है मेरे पास, ठीक है। तो इसको आइए ओपन करते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आपको प्रोफाइल पिक्चर आई मीन उनका जो बैकग्राउंड है उसको चेंज करना है तो आपको यहीं से करना होगा, ठीक है। उनके लिए एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस रहेगा, तो ब्लैंक इंटरफेस ही रहेगा यदि आपने सेट नहीं किया है तो। इसमें होता क्या है, जब भी वो आपको कॉल करते हैं तो बैकग्राउंड पूरा चेंज होके आते हैं, आपके कॉल डिस्प्ले पूरा चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक फ़ोटो सेट करना है, उसके लिए आपको गैलरी पर जाना है और कोई भी फ़ोटोज़ वगैरह सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया सा फ़ोटो यहाँ पर सेट हो गया है। अभी दोस्तों यदि इसके नंबर से आपको कॉल आते हैं तो आपका स्क्रीन पूरा ब्लू और स्काई शो करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर कॉल डिस्प्ले सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग करने से नहीं होगा, आप बाय डिफ़ॉल्ट उसको सेट करवा के रख नहीं सकते। हर एक कॉन्टैक्ट के लिए आपको वो सेट करना होगा, लेकिन जो कॉन्टैक्ट्स जीमेल पे है या फिर फ़ोन पे सेव है आप उन्हीं कॉन्टैक्ट्स पर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.